नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
नए साल पर देवघर मंदिर में डेढ़ लाख श्रद्धालुओं के आने की उम्मीद। नए साल के मौके पर देवघर स्थित बाबा मंदिर में उमड़ने वाली भीड़ को देखते हुए मंदिर प्रशासन की तरफ से तैयारियां पूरी कर ली गई है। बता दें, इस बात की जानकारी देते हुए बाबा मंदिर के प्रबंधक ने बताया है कि श्रद्धालुओं के मंदिर में प्रवेश और निकास को लेकर तमाम वैकल्पिक इंतजाम भी किए गए हैं, ताकि अधिक भीड़ होने की स्थिति में आपात स्थिति से निपटा जा सके। इसके अलावा बाबा मंदिर में प्रवेश और निकास और भीड़ को रोकने के लिए जो पूर्व से इंतजाम चले आ रहे हैं उसी पर अमल किया जाएगा। पिछली बार नए साल के मौके पर एक लाख तीस हज़ार श्रद्धालु पहुंचे थे। इस बार भीड़ ज़्यादा होने की संभावना जताई जा रही है। आपको बता दें कि एक जनवरी को बाबा मंदिर में मिलने वाले शीघ्र दर्शन कूपन की दर को बढ़ाकर पाँच सौ रुपये कर दिए गए हैं। यानी फर्स्ट जनवरी को बाबा मंदिर में शीघ्र दर्शन कूपन के जरिए दर्शन करने वाले भक्तों को पाँच सौ रुपये खर्च करने होंगे। हालांकि एक जनवरी से पहले और बाद में पूर्व की भांति ही कूपन मिलेंगे और पुराने दर पर ही कूपन उपलब्ध होंगे। Jharkhand में कोरोना को लेकर सात जनवरी से आरटीपीसीआर जांच शुरू। राज्य के बारह जिलों में स्थापित की जा चुकी आरटीपीसीआर लैब में सात जनवरी से कोरोना की जांच शुरू होगी। स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना के नए वेरिएंट बीएफ सात से निपटने के लिए इन जिलों में आरटीपीसीआर जांच शुरू करने के निर्देश संबंधित सिविल सर्जन को दिए हैं। अभी तक इन जिलों के सैंपल जांच के लिए दूसरे जिलों के मेडिकल कॉलेजों या सदर अस्पतालों को भेजे जाते थे, जहां पूर्व में लैब स्थापित की जा चुकी थी। बता दें, जिन जिलों में सात जनवरी से जांच शुरू करने के निर्देश दिए गए हैं उनमें गढ़वा, गिरिडीह, चतरा, लातेहार, लोहरदगा, जामताड़ा, पाकुड़, कोडरमा, खूंटी, रामगढ़, सिमडेगा तथा सरायकेला खरसावां शामिल हैं। इन जिलों में इमरजेंसी कोविड रिस्पांस पैकेज दो के तहत केंद्र से मिली राशि से आरटीपीसीआर लैब की स्थापना की गई है। पीएम मोदी की मां के निधन पर cm Hemant ने जताया शोक। पीएम नरेंद्र मोदी की मां हीराबेन का शुक्रवार को निधन हो गया है। Jharkhand के cm Hemant सोरेन ने ट्वीट कर शोक जताया। सीएम ने ट्वीट कर लिखा है कि पीएम मोदी जी की मां के निधन की खबर सुनकर गहरा दुख हुआ है। माता-पिता का नुकसान अपूरणीय है और दुख की इस घड़ी में मैं अपनी संवेदना व्यक्त करता हूं। उनकी दिवंगत आत्मा को शांति मिले। बता दें कि पीएम मोदी की मां हीराबेन को सांस लेने में दिक्कत होने पर उन्हें अहमदाबाद के UN Mehta institute of cardiology and research centre अस्पताल में भर्ती कराया गया था। हालांकि उनकी हालात में हल्का सुधार जरूर हुआ था, लेकिन सांस लेने में दिक्कत से कोई राहत नहीं मिली। इसी बीच अस्पताल में उनका निधन हो गया है।
नए साल में Jharkhand को तीन एयरपोर्ट का तोहफा। नए साल में Jharkhand में तीन और एयरपोर्ट खुलेंगे। इनमें टाटा, बोकारो और dumka एयरपोर्ट शामिल हैं। ये एयरपोर्ट विमान परिचालन को तैयार हैं और उड़ान शुरू करने के प्रयास तेजी से चल रहे हैं। बता दें, जमशेदपुर के सोनारी एयरपोर्ट से टाटा कंपनी के निजी विमानों का परिचालन हो रहा है। यहां से कमर्शियल विमान सेवा शुरू करने के प्रयास जारी है। वहीं बोकारो और dumka एयरपोर्ट लगभग तैयार है। दोनों एयरपोर्ट अभी लाइसेंस लेने की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं। बोकारो एयरपोर्ट के लिए सेल और दुकान के लिए राज्य सरकार लाइसेंस लेने की प्रक्रिया में शामिल है। Jharkhand में बढ़े सर्दी, खांसी और बुखार के मरीज। अचानक पारा गिरने से लोग सामान्य फ्लू, सर्दी, खांसी के साथ बुखार की चपेट में आ रहे हैं। हर परिवार का एक या दो सदस्य इससे पीड़ित है। बता दें, सामान्य फ्लू से बचाव के लिए लोग लक्षण के आधार पर पैरासीटामोल, कफ सिरप और एलर्जी की दवा खरीद रहे हैं। राज्य में अठारह हज़ार खुदरा दवा दुकानें हैं, जहां हर दुकान पर रोजाना इस वक्त कम से कम दस लोग सामान्य फ्लू की दवा खरीदने आते हैं। यानी हर आदमी तीन सौ से लेकर पाँच सौ रुपये तक की दवा खरीद रहा है। ऐसे में सामान्य फ्लू की दवा का कारोबार इस समय राज्य में करीब पाँच पॉइंट पाँच जीरो करोड़ रुपए प्रतिदिन हो गया। यह कारोबार पंद्रह दिन पहले तक तीन करोड़ रुपए का ही था। बता दें, राजधानी के एक बड़े दवा के होलसेलर ने बताया है कि पिछले दस दिनों में अचानक मौसमी बीमारी से मरीज बढ़ गए, दवा की डिमांड बढ़ गई है। सर्दी, खांसी, बुखार की दवा का खपत करीब चालीस फीसदी बढ़ गई है। सात जनवरी को चाईबासा आएंगे गृह मंत्री अमित शाह। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सात जनवरी को चाईबासा आएंगे। शाह प्रदेश भाजपा की ओर से आयोजित राजनीतिक कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। इसको लेकर पार्टी ने स्थानीय प्रशासन को मौखिक सूचना दी है। शाह के कार्यक्रम को लेकर पार्टी की ओर से तैयारी शुरू कर दी गई है। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश, भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी समेत पार्टी के कई नेता शुक्रवार को चाईबासा जाकर तैयारियों का जायजा लेंगे। पार्टी सूत्रों के अनुसार आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर भाजपा के शीर्ष नेतृत्व में रणनीति तय की गई है। इसी सिलसिले में शाह का चाईबासा दौरा हो रहा है। भाजपा के शीर्ष नेतृत्व में लोकसभा की वैसी सीटों को फोकस किया है जिसमें पार्टी पिछले लोकसभा चुनाव में जीत नहीं दर्ज कर पाई थी। इसमें Jharkhand की चाईबासा व राजमहल सीट शामिल है। अभिनेत्री ईशा आलिया हत्याकांड, पति ने ही मारी थी गोली। छालीवुड अभिनेत्री ईशा आलिया की हत्या के आरोप में उसके पति प्रकाश कुमार को बंगाल पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। प्रकाश कुमार Ranchi के टैगोर हिल स्थित मां तारा अपार्टमेंट के फ्लैट नंबर 202 में दूसरी पत्नी ईशा व बच्चे के साथ रह रहे थे। बुधवार की सुबह से लगातार पूछताछ के बाद प्रकाश टूट गया। बंगाल पुलिस का दावा है कि पत्नी की हत्या के बाद स्वीकार करने के बाद ही प्रकाश को गिरफ्तार किया गया है। गुरुवार सुबह आरोपी पति प्रकाश को उलबेड़िया कोर्ट में पेश किया गया, जहां मजिस्ट्रेट ने आरोपी को 12 दिनों की पुलिस हिरासत में भेजने का निर्देश दिया। आरोपी के खिलाफ मृतका के भाई अजय कुमार राणा ने जयपुर थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है।
साहेबगंज में बड़ा हादसा, जहाज पर टायर फटने से ट्रक नदी में समाया। Jharkhand के साहेबगंज जिला में शुक्रवार सुबह सुबह एक हादसा हो गया है। ट्रक गंगा नदी में डूब गया, साथ ही साथ एक ड्राइवर भी लापता है। बता दें M B infra link one W B सत्रह सैंतालीस जहाज पर ट्रकों की लोडिंग हो रही थी। चार ट्रक लोड हो चुके थे। करीब आठ बजे इनमें से एक ट्रक के टायर फटने से जहाज पर मौजूद सभी ट्रक पलट गए। तीन ट्रक जहाज पर पलटे, जबकि चौथा जहाज पानी में डूब गया। इसका ड्राइवर भी लापता है। इस जहाज का संचालन करने वाली कंपनी डीबीएल के साइट इंचार्ज भानु प्रताप ने इस घटना की पुष्टि की है। भानु प्रताप ने बताया कि इस ट्रक का चालक, जिसका नाम सरफुद्दीन अंसारी है, लापता हो गया है। रेस्क्यू का काम चल रहा है। यह पूछे जाने पर कि कम विजिबिलिटी के बावजूद ट्रकों को लोडिंग किया जा रहा था, भानु ने कहा है कि यह सही नहीं है। चौथी लहर से लड़ने को तैयार बोकारो जनरल हॉस्पिटल। चीन समेत दुनिया के कई देशों में कोरोना कहर बरपा रहा है। भारत में चीन जैसे हालात न बने, इसको लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। बोकारो सहित पूरे देश में 27 दिसंबर को सभी सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में मॉक ड्रिल भी कर लिया गया। बोकारो में भी जिला प्रशासन सक्रिय हो गया है। इधर बोकारो जनरल हॉस्पिटल ने कोरोना से निपटने को लेकर तैयारी शुरू कर दी है। बीजीएच के पाँच सी वार्ड को आइसोलेशन वार्ड बनाया गया। वहीं ऑक्सीजन सप्लाई, दवा, पीपीई किट सहित अन्य उपकरण कर भी रिव्यू किया गया। बीजीएच में ऑक्सीजन बेड सात सौ अंठावन है, इनमें से 220 कोविड वार्ड के लिए रिजर्व है। सिमडेगा पुलिस ने अंतर्राज्यीय डीजल चोर गिरोह के चार सदस्यों को किया गिरफ्तार। सिमडेगा में लगातार डीजल चोरी की घटना सामने आ रही है। सिमडेगा पुलिस ने अंतर्राज्यीय डीजल चोर गिरोह का पर्दाफाश करते हुए गिरोह के चार सदस्यों को Ranchi से गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। साथ ही पुलिस ने करीब 400 लीटर डीजल भी बरामद किया है। सभी आरोपी उत्तर प्रदेश के मेरठ के रहने वाले बताए जा रहे हैं। बता दें, जिले में डीजल चोर गिरोह का पूरी तरह से आतंक ट्रक चालकों पर मंडरा रहा था। जिले के कई थाना इलाकों में ट्रकों की टंकी को तोड़कर डीजल चोरी की घटना को अंजाम लगातार दिया जा रहा था। खूंटी पुलिस ने हेलमेट नहीं पहनने पर जड़ा थप्पड़। राज्य में आए दिन अलग अलग जिलों से ट्रैफिक नियम को लेकर लोगों के ऊपर डंडे, थप्पड़ और मारपीट का मामला सामने आता रहता है। ऐसा ही एक मामला खूंटी जिले से सामने आया है, जहां हेलमेट नहीं पहनने के कारण पुलिस ने एक व्यक्ति के ऊपर हाथ उठाने का वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आ रहा है। बता दें, खूंटी जिले के भगत सिंह चौक में पुलिस और बाइक वाले के बीच बहस का एक वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो में देखा जा सकता है कि बाइक पर सवार होकर व्यक्ति बिना हेलमेट पहने कहीं जा रहा था। इसी दौरान खूंटी पुलिस की नज़र उस व्यक्ति पर पड़ी और उन्होंने व्यक्ति के ऊपर थप्पड़ मारना शुरू कर दिया।
सीबीएसई ने जारी किया दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा का शेड्यूल। सीबीएसई की बोर्ड परीक्षा की डेट शीट को लेकर इंतजार खत्म हो गया है। गुरुवार शाम को सीबीएसई ने दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं की तिथि की घोषणा कर दी है। दसवीं बोर्ड की परीक्षा पंद्रह फरवरी से इक्कीस मार्च तक चलेगी। वहीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा पंद्रह फरवरी से पाँच अप्रैल तक चलेगी। एक जनवरी से प्रैक्टिकल बोर्ड की ओर से जारी शेड्यूल के अनुसार पहले माइनर कम छात्रों वाले विषय की परीक्षा होगी। इसके बाद मुख्य विषयों की परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा हर दिन एक पाली में होगी। बता दें, सुबह साढ़े दस बजे से परीक्षा शुरू होगी। इससे पहले प्रायोगिक परीक्षा एक जनवरी से पंद्रह फरवरी तक होगी। इसको लेकर सभी स्कूलों को भी दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.